हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल फ्रेंड्स आज की वीडियो एक बहुत ही इजी से निटिंग पैटर्न की है जो यह डिजाइन आप स्क्रिन पे देख रहे हो देखो बहुत ही इजी डिजाइन है यह आप इस डिजाइन का जेंट स्वेटर बना सकते हो लेडिस करोगे बहुत ही प्यारा यह डिजाइन स्वेटर पर दिखाई देता है केवल दो स्लाइब में बनने वाला यह पैटर्न है यानि की तूरो का यह रिपीट पैटर्न है दिखिए इसकी पैक साइड उल्टी तरप से यह ऐसे दिखता है और यह है इसका फ्रंट साइड तो फ फिर 6 फिर 6 फिर 6 फिर 6 लास्ट में हमने 5 फंदे एक्षा यहां पर रखने है ठीक है तो इस तरह से फंदे रखोगे आप तो आपकी प्रोजेक्ट पर यह डिजाइन बिल्कुल सैट बैठेगा देखिए कितना प्यारा यह डिजाइन है तो चलो स्टार्ट करते हैं इसे ब 6 फंदे मैंने 3 बार डाले हैं 6, 6, 12, 16, 18 प्लस मैंने 5 फंदे इसमें एक्षा रखे हैं 5 फंदे एक्षा है तो टोटल यह 23 फंदे हैं ठीक है 23 स्टेचेज पहली सलाई हम बनाएंगे सीधी तरफ से 1 रोर राइट साइड ध्यान से देखिएगा केवल 2 सलाई का ही डिजाइ दोनों तरफ से यह डिजाइन डिलेगा सीधी तरफ से भी और उल्टी तरफ से तो देखिए पहला फंदा एस्टी चाहिए से सीधा उतारेंगे धागा आगे करेंगे यहां से डिजाइन स्टार्ट हो गया है ठीक है एक पंदा उल्टा बनाएंगे धागा पीछे करेंगे एक फंदा स्लिप करेंगे, बीना भुने ही इस तरह से अमने से स्लिप करना है, फिर धागा आगे करके एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा आगे ही रखेंगे, आगे के तीन फंदों पर सलाई इस तरह से डालेंगे, और देखी यहाँ पर जाली बनाते वे, यहाँ पर य तो टोटल यह 6 फंदो का डिजाइन है एज को छोड़की यहां से लेके यहां तक 6 फंदो का यह डिजाइन हमारे यहां पे बनाए इनी 6 फंदो के डिजाइन को हूं ने पूरी सलाई पे repeat करना है एक फंदा उल्टा बनाएंगे धागा पीछे करके एक फंदा सीधा स्लिप करेंगे फिर धागा आगे करेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे दागा अपनी तरफ ही रखना है, तीन फंदों पे सलाई डालनी है ऐसे, और तीन फंदों को बैक लूप से बुनेंगे इस तरह से, यहाँ पर एक जाली भी बनेगी, देखिए यह जाली बनी है और एक फंदा, अब तीनों को गिराएंगे, आगे के दो फंदे लेंगे, और इन दो फंदों को एक बार फिर से बुनेंगे ऐसे, बैक लूप से, यहाँ पर दो डिजाइन बना है, फिर से एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा स्लिप करेंगे, इस फंदे को स्लिप करना है, धागा आगे करके एक फंदा उल्टा, तीन फंदों पे सलाई डा करेंगे इस तरह से यहां पर जाली बनाते वे देखिए यह जाली हमने बनानी है और तीन का एक करना है बैक लूप से इस तरह से बुनते वे तीनों को गिराएंगे फिर आगे के दो फंदे लेंगे और इन दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे पिछे से बुनते वे ऐसे तो इसे सीधा बनेंगे तो देखे इस तरह से हमने पहली सलाई यहाँ पर बनानी है ठीक है दूसरी सलाई देखिए उल्टी तरफ से दूसरी सलाई पर भी हमारा डिजाइन है तो दूसरी सलाई भी आप ध्यान से देखिएगा एस टीच को स्लिप करने के बाद धागा पीछे करेंगे अब यहाँ से डिजाइन स्टार्ट हो गया है एक सीधा एक उल्टा और एक सीधा तीन फंदे यह हो गये च्छे फंदो का यह रिजाइन है धागा अपनी तरफ करके एक यहाँ पर जाली बनाएंगे इन तीन फंदो को नीचे गिराएंगे आगे के दो फंदे लेंगे और इन्हें एक बार फिर से बुनेंगे ऐसे तो देखे एच को छोड़के यहां से लेके यहां तक यह च्छे फंदे हैं इनी च्छे फंदों के डिजाइन को हमने पूरी सलाई पर रिपीट करना है बैक साइड से एक फंदा स गिराएंगे आगे के दो फंदे लेंगे और इन्हें एक बार फिर से बुनेंगे ऐसे फिर से देखे एक सीधा एक उल्टा एक सीधा धागा आगे करके यहां पर एक जाली बनाएंगे तीन फंदों पर सलाई डालेंगे एक तो तीन इस तरह से बुनेंगे तीनों को आएगा एक फंदा सीधा आएगा फिर एस्टीच को उल्टा बुनेंगे तो इस तरह से हमारी दूसरी सलाई यहां पर बनेगी दो सलाईयों का ही यह डेजाइन है देखिए यहां से हमारा डेजाइन थोड़ा थोड़ा दिखना शुरू हो गया है एक बार फिर से इसे रिपी गई यहां पर यह जाली बनाते हुए पीप प्र आगे के दो फंदों पर फिर से बने के ऐसे पर से रिपीट करेंगे मारा नजए दागा पीछे करेंए एक तो पर टीए पर पीप करेंगे इस्टीच करने दागा अपनी तरफ ही रखेंगे तीन फंदों पे सलाई डालेंगे तीनों फंदों को बैक लूप से बुनेंगे ऐसे फिर आगे के दो फंदे लेंगे इन दो फंदों पे फिर सलाई डालके बैक लूप से बुनेंगे ऐसे फिर देखे एक उल्टा दागा पीछे करके एक स्लिप करेंगे एक उल्टा बनाएंगे, दागा अपनी साइडी रखेंगे, तीन फंदों पिसला ही डालेंगे, जाली बनाते वे, तीन का एक करेंगे, बैक लूप से बुनेंगे, फिर दो को लेंगे, और इन दो को एक बार फिर से बुनेंगे, ऐसे, फिर दागा आगे करेंगे, एक उल्ट धागा पीछे एक slip करेंगे धागा आगे एक उल्टा और एस्टीच को सीधा तो यह मैंने फिर से यहां पर फर्स्ट रो यहां पर रिपीट करी है ठीक है सेकेंड रो बैक साइड पहला फंदा उल्टा उतारेंगे धागा पीछे करेंगे एक सीधा बनाएंगे एक उल्टा बनाएंगे एक सीधा बनाएंगे फिर धागा आगे करके सलाई पेस्तर से एक बार धागा चड़ाएंगे तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे उल्टा ब एक उल्टा और एक सीध फिर एक जाली फ़most पर्लेंगे और एक करेंगे यह करेंगे यहां कि घुठ एक सीधा एक छ basic धागा आगे करके सलाई पर धागा इस तरह से गुमाएंगे यानि किजाली बिनाएंगे तीन पंदों पर सलाई डालेंगे तीन का एक करेंगे तीनों को गिराएंगे आगे के दो फंदे लेंगे इन दो फंदों को एक बार फिर से बुनेंगे ऐसे धागा पीछे करेंगे एक सीधा एक उल्टा एक सीधा और एस्टिच उल्टा तो देखिए मैंने दूसरी सलाई यहां पर दोबारा बना दी है अब देखिए सीधी तरफ से हमारा यह प्यारा सा ब्यूर्टिफुल सा नीटिंग पैटन देखिए कितना प्यारा यह डिजाइन बनके आता है इनी दो तो बनाईए इसे अपने प्रोजेक्ट पे और मुझे कमेंट करके बताईएगा आपको डिजाइन कैसा लगा अगर आपको मेरी डिजाइन पसंद आते हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आने पर लाइक भी जरूर करें जब आप चैनल सब्स यो में तक्ता के ले, बइब बाइब।